तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन स्टॉक्स के बारे में और ग्रोथ पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए तो तीनों स्टॉक्स काफ़ी अच्छे नज़र आते हैं। यहाँ पर कुछ बड़ी अपडेट्स भी हैं, वो भी आपके साथ साझा करूंगा। एंड टेक्निकली बात की जाए तो इन तीनों स्टॉक्स में क्या स्थिति अभी नज़र आ रही है वो हम एनालाइज करेंगे। बाइंग अभी करनी है या फिर नहीं करनी, विद रैशनल सारा डिस्कशन करेंगे, आगे की रणनीति डिस्कस करेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, पूरा ज़रूर देखिएगा। लेकिन उस पर बढ़ने से पहले कहना चाहूँगा, देखिए कल के दिन भी एक इंपॉर्टेंट वीडियो हमने अपलोड किया है, तो आपने अभी तक नहीं देखा है तो ये वीडियो भी जाके ज़रूर देखिएगा। इन्फोसिस की गिरावट को कवर किया है, आगे क्या करना है वो हमने डिस्कशन किया है। तीन कौन से वो IT stocks है जो मैंने बाई किए हैं विद रैशनल यहाँ पर बताया है, और निवेशकों को क्या करना चाहिए IT sector में, IT stocks में, वो हमने डिस्कस किया है। तो ये भी आप जाके ज़रूर देखिएगा अगर नहीं देखा है। अब चलते हैं पहले स्टॉक पे, नाम है देखिए one and only Affle India. जी दोस्तों, affle india को मैंने कई बार लगातार 1000 बार कवर किया है और काफ़ी निचले स्तरों से कवर किया है। तो अभी भी अगर इतनी गिरावट के बाद भी मुझे लगता है यहाँ पर अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं काफ़ी पुरानी टाइम से तो काफ़ी अच्छे मुनाफे में यहाँ पर बैठे होंगे। लेकिन अभी अगर एट this point of बात की जाए affle india की तो यहाँ पर थोड़ा सा वीक नज़र आ रहा है टेक्निकली। जी हाँ, तो टेक्निकली वीक नज़र आ रहा है। क्यों? क्योंकि अगर आप देखें तो ये जो ट्रेंड लाइन है जहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट लेके स्टॉक बार बार ऊपर गया, देखिए ये काफ़ी ज़बरदस्त सपोर्ट था, इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ये था देखिए, फिर यहाँ पर एक ज़बरदस्त सपोर्ट ले रहा था, लेकिन फाइनली यहाँ पर एक ब्रेकडाउन हमको होता हुआ नज़र आया है। तो ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर हो सकता है ये गिरावट हमको और कंटिन्यू होती हुई देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर जो एक मेजर सपोर्ट नज़र आ रहा है वो नज़र आ रहा है करीब करीब 800 रुपये के आसपास। हालांकि एक छोटा सा सपोर्ट यहाँ पर भी है करीब करीब 870 रुपये के आसपास, लेकिन एक मेजर सपोर्ट जो है ये वाला सपोर्ट है 795 या फिर राउंड ऑफ में बात करें 800 के आसपास। तो अगर देखिए अभी रिजल्ट आए नहीं है, रिजल्ट अगर वीक आए, एस्टिमेट्स के अनुसार ना आए, मार्केट की जो एक्सपेक्टेशंस है उसके अनुसार ना आए, तो यहाँ पर थोड़ी सी वीकनेस और आ सकती है और स्टॉक यहाँ पर और टैंक हो सकता है। तो मेरे ख्याल से अगर आप अभी बाय करना चाह रहे हैं तो वेट एंड वॉच कीजिए, अभी यहाँ पर कोई जल्दीबाजी नहीं है, थोड़ा ऐसा यहाँ पर सब्र रखिए। जब स्टॉक नीचे आएगा अच्छे लेवल्स पे और हमको जो है बार्गेन प्राइस पे इसको बाय करने का मौका मिलेगा और वैल्यूएशन और भी ज़्यादा फेवरेबल होंगे, रिस्क रिवॉर्ड रेशो और भी फेवरेबल होगा। हालांकि एक टाइम पे ये स्टॉक I think 100 के पी के ऊपर ट्रेड कर रहा था, अभी ये जो स्टॉक है करीब करीब 48 के पी पे ट्रेड कर रहा है। तो वैसे भी यहाँ पर वैल्यूएशन अच्छे नज़र आ रहे हैं, स्टॉक की जो ग्रोथ है, कंपनी की जो ग्रोथ है वो वैसे ही अच्छी है, जिसको हम कई, कई बार डिस्कस कर चुके हैं। तो मेरे हिसाब से थोड़ा वेट एंड वॉच कीजिए और यहाँ पर बाइंग करनी है तो यहाँ पर एक बार रिजल्ट आने दीजिए, उसके बाद हम इस पर बाइंग करेंगे। और बाइंग क्यों करनी है उसके पीछे रीज़न है। देखिए अगर मैं मोबाइल एडवर्टीजमेंट्स की बात करूँ, डिजिटल एडवर्टीजमेंट्स की बात करूँ, तो एक ये सेक्युलर ट्रेंड नज़र आता है, क्योंकि mobile penetration, smartphone penetration, internet adoption लगातार बढ़ता हुआ जा रहा है और affle india इस क्षेत्र में यहाँ पर एक ज़बरदस्त कंज्यूमर टेक प्लेटफॉर्म के साथ बनी हुई कंपनी है, गजब का मैनेजमेंट है, आगे के एस्पिरेशंस अच्छे हैं, इनऑर्गेनिक ग्रोथ जो है कंपनी की काफ़ी ज़बरदस्त नज़र आती है और जो एस्पिरेशंस है कंपनी के वो भी अच्छे नज़र आते हैं। तो यहाँ पर डेफिनेटली एक long term, very long term भी ना कहा जाए तो मेरे ख्याल से 3 से 5 साल की बात की जाए तो affle india का जो इंडस्ट्री ग्रोथ है, affle india की जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी नज़र आती है। तो मेरे हिसाब से हर डिप पे affle india को बाय किया जा सकता है। तो यहाँ पर थोड़ी वॉलेटिलिटी ज़रूर रहेगी लेकिन ग्रोथ भी उसी प्रकार आ सकती है। तो affle india को आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं। अभी की बात की जाए तो वेट एंड वॉच कीजिए, एक बार रिजल्ट आएगा उसको एनालाइज करेंगे, फिर हम यहाँ पर इसको फिर से डिस्कस करेंगे। तो ये है affle india. नेक्स्ट बात की जाए Jubilant foodworks की, तो Jubilant foodworks में एक अपडेट आ रही है, वो आपके साथ साझा करना चाहूँगा। तो देखिए Jubilant foodworks में हमको सभी को पता है कि हैशटैग लॉयल्टी प्राइवेट लिमिटेड एक कंपनी है जो कि एसोसिएट कंपनी है जिसमें Jubilant foodworks ने हिस्सेदारी ले रखी है। करीब 35% की हिस्सेदारी थी इसकी, लेकिन अभी यहाँ पर डाइल्यूट हो चुकी है हिस्सेदारी, करीब करीब 29.75% रह चुका है, क्योंकि यहाँ पर कोका कोला जो है एक न्यू इन्वेस्टर यहाँ पर आया है। तो Jubilant foodworks ने डाइल्यूट किया है अपना हिस्सा और कोका कोला ने 15% यहाँ पर जो है करीब एक्वायर किया है। तो Jubilant foodworks का हिस्सा यहाँ पर थोड़ा बहुत डाइल्यूट हुआ है, बाकी 15% कोका कोला ने एक्वायर किया है। तो ये एक स्टार्टअप है दोस्तों, फूड टेक स्टार्टअप है, थ्राइव नाम से ये स्टार्टअप है जिसमें कोका कोला इन्वेस्ट कर रहा है, जो कि जोमैटो और स्विगी का कॉम्पिटिटर है। जी हाँ दोस्तों, जो एक basically technology solution online ordering को लेकर टेक्नोलॉजी सोल्यूशन प्रोवाइड कराता है। तो कोका कोला के पास अपना खुद का एक बड़ा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, उसको लेवरेज करके यहाँ पर ये बेसिकली इस स्टार्टअप में इन्वेस्ट कर रहा है। तो अगर ये स्टार्टअप ग्रो होता है तो definitely hashtag private limited, loyalty private limited, जो कि जिसमें Jubilant foodworks की हिस्सेदारी भी है, तो उसको भी कहीं ना कहीं अल्टीमेटली फ़ायदा ही होगा। तो let's see ये किस तरीके से पैन आउट होता है फ्यूचर में, लेकिन एक अच्छी खबर है। और बात की जाए खबर की तो डेफिनेटली इस खबर के बाद आज आप देखिए तो स्टॉक में भी करीब 2% के आसपास की हमको तेज़ी देखने को मिल रही है। बाकी टेक्निकली बात की जाए तो ऊपर इस तरह से काफ़ी हमको गिरावट देखने को मिली, हालांकि वीकली स्ट्रक्चर अभी भी वीक नज़र आ रहा है, कंप्लीट डाउन ट्रेंड में स्टॉक है, लेकिन एक अच्छे खासे सपोर्ट पे आकर स्टॉक काफ़ी सप्ताह से देखिए यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है। तो हो सकता है एक बेस यहाँ पर बन रहा हो, रिजल्ट अगर अच्छे आ गए तो ये स्टॉक फिर से अपवर्ड जर्नी स्टार्ट कर सकता है। तो यहाँ पर मेरे ख्याल से बाइंग की जा सकती है अगर आपका लोकेशन यहाँ पर प्रॉपर नहीं है तो Jubilant foodworks में लॉन्ग टर्म के लिए बाय किया जा सकता है। और वो क्यों किया जा सकता है, क्योंकि देखिए डेफिनेटली एक QSR जो ट्रेंड है, एक बड़ा ट्रेंड है, एक पेनिट्रेशन लेवल जो है बहुत कम है इंडिया में अभी भी। कंजप्शन थीम एक बहुत बड़ी थीम है, QSR theme एक बहुत बड़ी थीम है। Jubilant foodworks की बात की जाए तो लगातार स्टोर्स अपने ही ओपन कर रहे हैं, अब काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट इन्होंने डिजिटल फ्रंट पे किया है। पॉपॉइज की बात की जाए तो एक नेक्स्ट ग्रोथ ड्राइवर हो सकता है पॉपॉइज, जो KFC को यहाँ पर टक्कर देगा इंडिया में। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आगे यहाँ पर अच्छी हो सकती है Jubilant foodworks के लिए। शॉर्ट टर्म में डेफिनेटली RM inflation की वजह से, यानी कि रॉ मटेरियल इन्फ्लेशन की वजह से हमको यहाँ पर मार्जिन डाउन होते हुए देखने को मिले, कंपटीशन यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आया, कंज्यूमर डिमांड थोड़ी सी वीक थी, जो इनके LFL growth थी वो वीक थी, उसकी वजह से यहाँ पर थोड़ा प्रेशर में रहा स्टॉक। लेकिन लॉन्ग टर्म मुझे लगता है कि ये ट्रेंड जो है इंटैक्ट नज़र आता है। Jubilant foodworks यहाँ पर मार्केट लीडर है, तो ये अपनी जो है मार्केट पोजीशन को कायम रख सकता है आगे भी। तो यहाँ पर एक अच्छा मौका है, गिरावट पे आप ज़रूर बाय कर सकते हैं। बाकी अगर लॉन्ग टर्म एवरेजेस की बात की जाए तो देखिए पी रेशो की बात की जाए तो लॉन्ग टर्म पी रेशो 75 का और अभी 68 के आसपास ट्रेड कर रहा है, 69 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो लॉन्ग टर्म हिस्टोरिकल वैल्यूएशंस के हिसाब से भी यहाँ पर अभी अच्छा नज़र आ रहा है। बाकी let's see, wait करते हैं यहाँ पर हम रिजल्ट का। रिजल्ट अगर अच्छे आए तो स्टॉक ऊपर जाएगा, गिरता है तो फिर स्टॉक यहाँ पर नीचे भी आ सकता है। तो वैल्यूएशन अगर आपके पास Jubilant foodworks के एलोकेशन कम है तो मेरे ख्याल से इस वैल्यूएशन पे थोड़ी बहुत बाइंग की जा सकती है। बॉटम हमको पता नहीं है तो एक स्टैगर्ड वे में बाइंग यहाँ पर कर सकते हैं। तो लॉन्ग टर्म वाले यहाँ पर बाय कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म वाले मुझे लगता है अभी यहाँ पर वेट एंड वॉच कीजिए, एक बार की मूविंग एवरेज के ऊपर जाने दीजिए, फिर इसको हम यहाँ पर वापस से रिकंसिडर करेंगे। थर्ड है दोस्तों यहाँ पर route mobile. Route mobile की बात की जाए तो route mobile के स्टॉक में भी काफ़ी गिरावट हमको यहाँ पर देखने को मिली है। ऊपर इस तरह से 48% तक ये स्टॉक करेक्ट हो चुका है। देखिए करीब करीब 48% स्टॉक करेक्ट हो चुका है, लेकिन इस लेवल पर एक वैल्यूएशन अट्रैक्टिव नज़र आ रही है। हालांकि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव भी नहीं है लेकिन डिसेंट नज़र आ रही है। हो सकता है स्टॉक और गिर जाए, अगर नंबर अच्छे नहीं आए तो यहाँ पर स्टॉक और गिर सकता है, लेकिन इस लेवल पे डेफिनेटली यहाँ पर बाइंग की जा सकती है। क्योंकि route mobile की बात की जाए तो देखिए इंडस्ट्री ग्रोथ काफ़ी अच्छी नज़र आती है यहाँ पर, ठीक है। और जो कंपनी लगातार एक्विजिशंस कर रही है, इनऑर्गेनिक एक्विजिशंस कर रही है, जो ग्लोबल रीच है कंपनी की वो काफ़ी अच्छी है। वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स पे ही कंपनी उतर रही है जो कि बेसिकली मार्जिन एक्रेटिव हो सकता है, क्योंकि रिसेंटली हमने देखा है इसके मार्जिन थोड़े से डाउन आते हुए नजर आए हैं। तो फ्यूचर में यहाँ पर काफ़ी अच्छी चीज़ें होती हुई नज़र आ सकती है। अगर ये सारी चीज़ें इनके जो मर्जर एंड एक्विजिशन इंटीग्रेशन है अच्छी तरीके से होते हुए नजर आए तो ये कंपनी मुझे लगता है काफ़ी अच्छा कर सकती है। इसकी जो ग्रोथ है वो भी काफ़ी अच्छी है। अगर हम पिछले कई साल की ग्रोथ देखें, प्रॉफिट ग्रोथ देखें, सेल्स ग्रोथ देखें, कंसिस्टेंट है और इस वैल्यूएशन पे अच्छी नज़र आती है। बिल्कुल डेट फ्री कंपनी यहाँ पर नज़र आती है, free cash flow company positive generate कर रही है। तो ये सारी चीज़ें हैं। हालांकि नेगेटिव क्या हुई है इसमें रिसेंट टाइम में, वैल्यूएशन काफ़ी प्रीमियम हो चुके थे जो करेक्ट होते हुए नजर आए। कुछ हमको यहाँ पर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का एग्जिट होता हुआ नज़र आया, ठीक है, उसकी वजह से सप्लाई साइड प्रेशर हमको आता हुआ देखने को मिला। मार्जिन थोड़े से डाउन हुए, कंपटीशन बढ़ रहा था, सेंटिमेंट्स काफ़ी वीक थे, बाय बैक अभी आया तो थोड़ा प्रमोटर को लेकर भी यहाँ पर थोड़ी सी मार्केट में चर्चा हुई कि यार प्रमोटर्स क्यों यहाँ पर अपने स्टेक को डाइल्यूट कर रहे हैं, क्यों बाय बैक में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे। तो प्रमोटर्स के ऊपर भी यहाँ पर क्वेश्चन मार्क उठते हुए नजर आए। लेकिन मेरे हिसाब से कंपनी फंडामेंटली अच्छी है, स्टॉक का वैल्यूएशन अभी यहाँ पर करेक्ट हो चुका है, लॉन्ग टर्म इंडस्ट्री ट्रेंड काफ़ी अट्रैक्टिव नज़र यहाँ पर आता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो मेरे हिसाब से route mobile में बाइंग की जा सकती है। बहुत ज़्यादा लोकेशन नहीं देना है, मेरा खुद का लोकेशन यहाँ पर अभी 2% के आसपास है, तो उस हिसाब से आपको यहाँ पर थोड़ा सा इसको एनालाइज करना पड़ेगा। नंबर अच्छे आते हैं तो अच्छी बात है, नहीं आते तो फिर इसको हम आगे और देखेंगे। एलोकेशन यहाँ पर बहुत ज़्यादा नहीं रखना, because अभी ये एक ऐसी कंपनी जहाँ पर कंपटीशन काफ़ी आ सकता है, ठीक है। यहाँ पर अभी कंपटीशन जो इंटरनेशनल कंपनीज है वो भी इंडिया में अभी उतरती हुई नज़र आई हैं, तो वो भी सारी चीज़ें हैं। तो इसको और डिटेल में एनालाइज ऑलरेडी किया हुआ है, आगे भी करेंगे। तो मेरे हिसाब से Route Mobile को आप कंसीडर कर सकते हैं। इसका भी एक बार रिजल्ट का वेट करते हैं, Q4 में किस प्रकार रिजल्ट आते हैं, उसके बाद और यहाँ पर पोजीशन बिल्ड करने की कोशिश करेंगे। तो ये है दोस्तों 3 स्टॉक्स। I hope ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। पसंद आया है वीडियो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और आपका ओपिनियन क्या है तीनों स्टॉक्स को लेकर वो भी ज़रूर शेयर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.